चलिए जी नमस्कार आप से विगार्स वाकेता आप सभी हमारे इस यूट्यूब चैनल पे और मैं नवीन पारिक आज हम चर्चा करेंगे नुट्रीशन के बारे में नुट्रीशन भी जितने वीकिशल है जो कि हमारे पी आर यादो बुक की अंदर जो है यह की पी आर यादो बुक है वो नраст nữa की सबसे बैसिक मुक होती है और mostly जो MCQs है वो यहीं से put up होते हैं यहीं से का मतलब है उसी type का होते हैं क्योंकि previous year के execution है बहुत जादा important होते हैं तो चलिए चर्चाए करेंगे साथ साथ में पढ़ेंगे और जब तक आपका और साथ रहेगा कोसिस करेंगे लगभग पूरी जो है PR यादव को complete करने की तो ठीक है और अगर आपको भी इबुक अच्छी लगे तो इस में दे रहे हैं आप भी चाहिए इस बुक को purchase कर सकते हैं लेकिन चलिए क्यूशन के शुरुवात करते हैं आप यह आपके सारे फ्रेंड्स को बता देना कि यह बुक यहां पे solve होगी और चलिए प्रकिरिया का नाम बताना है जो आपको क्या प्रोवाइड करती है प्रोवाइड और ओप्टेन द फूड नेसेसरी फोर ग्रोथ ऐंड हाल्थ तो सीधा पता इस प्रकिरिया का नाम नूटिशन होता है nutrition एक बाप प्रकिरिया है जिस प्रकिरिया के अंदर हम क्या करते हैं अलग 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 प्रकिरार के जो कि प्रोटीन कार्वोड़नेट, फेट विटामिज इन सब करते हैं ताकि हमारे जो growth and health बने हैं इसमें को यह ऐसा rational वाली चीज नहीं है अब कुछ आएगी रेस नर्वाली चीजे, अब बूछ रहा, proximal principle include all except, कौन सा पूछ रहा, proximal principle all के इन में से सारे इन में से एक जो है proximal principle नहीं है, तो सबसे पहले बात करते है, proximal principle क्या होता है, जो हम जानते है, nutrient के बारे, nutrient दो परकार के होता है, एक होता है micronutrient, एक होता है micro, एक होता है macro, त्यार रखिएगा, जो micronutrient होता है, इसमें दो परकार के nutrient आते है, एक आता है minerals, अब मैं sword में लिक रहा हूँ, ठीक है, एक आता है minerals और दूसरा आता है क्या, vitamin, vitamin और minerals है यह तो micronutrient कहलाता है, ठीक है जी, और micronutrient होता है, इन ही का दूसरा नहीं होता principle, अब इनको principle इसलिए बोला जाता है, क्योंकि जो अपना जेतना भी food होता है, जैसे अपना जो खाना है, जो खाने का मलक है, यह खाने का मतलब होता है, खाने को गड़ा, जदा ऐसा बनाने का काम जो करता है, वो को होन करता है, macronutrient, अभी macronutrient क्या होता है, protein, fat, carbohydrate और water, ये जो है, वो क्या कहलाते है, macronutrient, या फिर हम इसको बोलता है, principal, proximal principle. मैंने बता है, proximal principle क्यों बोलता है, proximal principle अब धीले बोलता है, क्योंकि क्योंड गलाई, उस खाने में coincdoor, मातरा खिंदर मिलेगा आपको सब-छीन, fat, carbohydrate, water, यह मिलेगा, इसलिए इन्हें बोलता है proximal principle अब जो बात करते है water की आपको पता होगा ना water ठीक है spelling के उपर आप बिल्कूल भी मत जाईएगा क्योंकि हमें पूरा experience है आप यह मा सोची है हमें experience नहीं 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 पुराने की लाड़ी हम भी water जो है यह तो बोड़ी की बात है लेकिन अगर मैं यहां पर बात करूं तो इसमें जो water है वो 80% तक water मिलता है तो अगर आपको पूज भी ले कि जितने भी macronutrient है हलाँ कि water किसमें आएगा macronutrient में तो macronutrient में भी सबसे जादे क्या हो है water 80% तो इसका answer क्या होगा proximal principle कौन नहीं है तो भाया vitamin नहीं है कौन नहीं है और कौन नहीं होता अगर minerals होता तो minerals भी नहीं होता ठीक है जी चलिए ना च्टक्यूशन पर the most abundant nutrient present in our body हमारे जरीर में सबसे ज़्यादा मातरा में क्या होता है अभी मैंने बता है सबसे ज़्यादा मातरा में water होता है लगभग लगभग तो आप कह सकते हो 60% से 80% के पीछ में 60-80% हम कह सकते हैं क्या होता है most abundant nutrient present in our body is water water सबसे ज़्यादा होता है अगले क्यूशन की बात करें आप सोचरों के नहीं सकिया comment comment वाणा भी चालू कर देंगे धीरे धीरे ठीक है the normal human temperature is maintained by जो human temperature है जो normal human temperature होता है वो किसके द्वारा maintained होता है आपको पता होना चाहिए temperature regulatory center कोण सा होता है hypothalamus hypothalamus temperature regulatory center होता है लेकिन यह दूसकी बात है हमें तो यहाँ पूचा जा रहा है fiber protein fat या carbon hydrate तो ध्यार किए का हमारे body में fat होता है तो fat होते हैं यह edipose tissue के रूपे में रहता है कौन से tissue में edipose tissue में रहता है आपने बढ़ा होगा ना white edipose tissue brown edipose tissue तो यह क्या करते है यह heat loss से बचाते है ठीक है जी तो यह जो होते है temperature को maintain करते है तो आप से question पूचा जाई कि temperature maintained किसके दवारा होते है fat के दवारा fat में भी कौन सा edipose tissue के दवारा अगल question की बात करा what is also known as lipid that is necessary for normal transport and utilization of other lipid especially in the liver जार question को समझ लो what is also known as lipid that is necessary for normal transport and utilization of other lipid in the liver अब मैं बता देता है आपको बात अब बात यह है कि the lipid is necessary for normal transport of lipid in liver यानि कि liver के अंदर एक ऐसा lipid होता है अभी आप समझे ना ना एक liver के अंदर एक ऐसा lipid होता है जो दूसरे lipids lipid का मतलब हो क्या fat यानि liver के अंदर एक ऐसा fat का लिपिड होता है जो दूसरे lipid को transport करता है उसका नाम होता है lecithin क्या नाम होता है lecithin इसी lecithin का दूसरा नाम होता है phosphor phosphatidylcholine phosphatidylcholine तो जो एक lipid होता है जिसका नाम होता है phosphatidylcholine यह कहां पर पाए जाता है लिवर में है यह काम पर पाई जाता है लेसितिन काम पर पाई जाता है लिवर में और यह लिवर में काम क्या करता है कि दूसरे लिपिड को ट्रास्पर्ट करने का काम करता है दूसरे लिपिड को क्या करता है ट्रास्पर्ट करने का काम करता है अब यह lecithin करता कैसे है, यह lecithin क्या करता है, इनको transfer करके यह जो lipids होते हैं, इन lipid को खुद को, इंन lipid मतलब fat को, fat को emulsify करने का काम करता है और fat को digest करने का काम करता है, याद रहेगा कि sir, lecithin जो है, यह एक ऐसा lipid है, जो दूसरे lipid को transfer करता है, किसमें, liver में, किसमें ट्रांस्पड करता है लिवर में, और यह लेसेतीन का काम दूसरा क्या किया है कि ये खुद इस phate को तोड़ने का काम करता है, phage को emulsify करने का काम करता है. ठीक है जी. तो अब घृष्षम समझ warmth ए, which is also known as lipid के उस लिपड को क्या करता है, that is necessary for normal transport of lipids, जो दूसरे लिपीड को ट्रांसपोर्ट करने में मदद करें कहां पर लिवर में पता चलों कि अगला इस कुछ देखो which of the following is a good cholesterol अच्छ good cholesterol क्या होता मुझे पता है आपको आंसर बता है यह तकी शन आपको पता है good cholesterol क्या होता है good cholesterol वा cholesterol होता है जो होता है high density lipo high density lipoprotein high density lipoprotein क्या होता है कि यह ऐसे lipoproteins होता है जो हमारी क्या करता है cholesterol को जो बोडी के अंदर, जो हमारे ब्लड के अंदर, हमारे बोडी में, हमारे ब्लड में एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रोल है, उसको उठा करके, उसको उठा करके लिवर में भेजते हैं, लिवर में भेजते हैं, तो हाई डेंसिटी लिपो प्रोटीन क्या होते हैं, कुछ ऐसे लिपो इस फेट जैसे माली जी तना फेट है तो यह आपकी जैसे माली जी कोई आर्ट्री है अब ऐसे आपके कोलोस्ट्रोल जमा हो गया दिये क्या कर देगा आर्ट्री को पूरा ब्लो कर रहा है ब्लो कर रहा है तो यह HDL क्या करता है high density lipoprotein क्या करता है इस cholesterol को यहाँ से उठा करके और का भेज़ता आपके liver में यानि यह किस की risk को कम कर रहा है यह आपकी ethoscloresis की risk को कम कर रहा है तो इससे क्या होगा इससे हार्ड अटेक की risk कम हो जाएगी हार्ड अटेक की risk कम हो जाएगी MI की risk कम हो जाएगी बात ही समझ मैं तो पूछा जाने वाला question है कि MI की risk को कम कौन करता है high density lipoprotein अब इसी का एक ultra question जो अभी KGMU के अंदर पूछा गया था KGMU का एक्जामाद उसी का पूछा गया था कि ऐसा कौन सा lipoprotein है जो ethoscloresis या heart attack की risk को बढ़ाता है तो उसे हम bade cholesterol का नाम से जानते है ये ध्यार रखेगा जो low density lipoprotein है ये low density lipoprotein को किस नाम से जानते है bade cholesterol के नाम से जानते है और ये हमारे का एक अगरता heart attack की risk को बढ़ाता है ये भी ध्यार रखेगा very low और low dog में confusion रहता है लेकिन आपको हमेसा किसको प्राइटी देनी, लो डेंसीटी लिपोग प्रोटीन को प्राइटी देनी, क्योंकि इसको बोलता है, बेट बोले स्ट्रोल, हला कि वेरी लो भी जिम्मेदार है, लेकिन अगर कमपेरिटीवली पूछा है, तो अगर या अंसर जाएगा, अगरा किवशिन आ गया है, विच ओंदु फॉलल इंग लीपीट है, इस हाइस्ट असोसियेशन, विट एथरोस्कलोरोसिस, एथरोस्कलोरोसिस के साथ में किसका रिस्ता सबसे ज़्यादा है, आपका अंसर क्या सर जाएगा, लो डेंसीटी लिपोग प्रोटीन के साथ, अग अब बात करते हैं कि सेट्यूरेटेड फेटी असीड का होते हैं पहले हैं, तो सेट्यूरेटेड फेटी असीड का मतलब होता है, फेटी असीड जो की, जिसमें जो कार्बन होता है, फेटी असीड जिसमें जो कार्बन होता है, वो दूसरे कार्बन से एक सिंगल बोंड के तुरू जुड़े वे रहेंगे उसे कहता है से इतना पता चलिया है इसके कुछ एक्जाम्पल है जो कि बहुत इंपोर्टन होता है इसके कुछ एक्जाम्पल है जैसे इसेटिक हम परकते ना एक एक प्रोइक यह दौनों है इसेटिक भी है डिया नाम आपको याद करने पड़ेगे एक होता है फोर्मिक क्या होता है फोर्मिक और एक होता है पाल्मी टिक पाल्मी टिक यह सारे कौन सा होता है saturated fatty acid होता है जो alike होता है यह alike यह क्या है यह unsaturated unsaturated कौन सा unsaturated है alike जो है यह unsaturated है तो आपको accept का question था आपको क्या आंजर बता आना चीज़ का important question है जड़ा थोड़ा इसको ध्यान देना याद रिख लेना और लिक जो है वो तुम्हारा unsaturated है ठीक है the essential fatty acid that must be derived from the diet अब पहले समसलो essential fatty acid क्या बहुता है essential fatty acid का मतलब होता है कि अब उड़ता है तुम्हें essential fatty acid पूचे या तुम्हें essential amino acid इसका मतलब या होता है कि ऐसे fatty acid जो कि हमारे body में present नहीं होते है हमारे body में present नहीं होते है हमें उसको किसके साथ में food के साथ में लेना पड़ता है essential fatty acid को क्या बोलता है essential fatty acid जो कि must be derived from the diet बोल दिया इसने कि उसे हम diet के साथ लेते है ठीक है पहला का नाम होता है लिनो लेनिक, लिनो लेनिक एसिट, ठीक है, लिनो लेनिक एसिट, दूसरा नाम होता है लिनो लेक एसिट, लिनो लेनिक, लिनो लेक और तीसरा होता है, एर्किडोनिक एसिट, एर्किडोनिक एसिट, यह तीन परकार के क्या होता है, इसेंसियल फेटी आ नूट्रिशन लेकिन, हाँ क्योषिन येहां से फस्ट जरूर है, क्योषिन ये फस्ट है अब जिंता अमट करना है हो, तो एक तो थोड़ा से याद रखने की ज़रूरत है, इसलिए थोड़ा से याद रखिया करो, कि लिनोख असीड, लिनोलैनिक असीड और अर्चिडोनिक तो यह जो है इसेंसेल फेटी असीड है तो जो लो यह देखो लिनोलाइक असीड अलफा लिनोएक असीड और इसके अलवा अर्किडेस असीड ठीके अलफा है इसलिए अपर गांमा दे रहेंका गांमा नहीं होगा लिनोएक अशीड अलफा लिनोएक असीड और अर्कि अव्योंग असीड उकल में अस्तुक्ता यह essential fatty acid होता है अगले question पूर्च रहा है कि which of the following need the essential fatty acid essential fatty acid कौन सा है अभी हमें पता linoic acid lino-like acid linoic acid और arachidonic acid यह क्या होते हैं essential fatty acid होते हैं वापस ती नामें इनको याद गर लो क्योंकि इसे question repeatedly बनते हैं lino-like acid, linoic acid over arachidonic acid और पूछ से हिन में से कौन सा alpha या मीटा तो alpha क्योंकि नहीं गया ला तो fat soluble antioxidant synthesis in our body fat soluble antioxidant यानि एक antioxidant क्या होते हैं आपको पता ही हमारे body में क्या होते हैं कुछ antioxidant होते हैं क्याते हैं antioxidant जो आपके चेहरे को glow करते हैं अब यह हर कोई चीज किसमें गुलनी चाहिए वोटर में गुलेगी तो fix है ना अगर वोटर में soluble होगी तो ठीके urine के दुरू वह चीज बाहर आ जाएगी दियान रखिए कि बोटी में कोई चीज खाते हैं तो उस चीज का बाहर आना बिल्कुल जरूरी है वारना कहीं ने कहीं को side effect करती है तो इन में से ऐसी कौन सी चीज है the only fat soluble fat soluble antioxidant synthesis on our body कि ऐसा antioxidants जो कि water में गुल के ना गुल के fat में गुले ऐसा antioxidants जो कि हमारे body में बनता है जो कि water में तो ना गुलता है बलके किस में गुलता है fat में soluble हो fat में गुल है वो कौन सा है तो यहां रखिएगा vitamin D, thiamine, ascorbic acid और co-enzyme Q10 अब जो नया नाम लिख्या उसी को पकड़ दो यह जो co-enzyme Q10 है यह co-enzyme Q10 है जो किस से बना होता है यह tyrosine से बनता है किस से बनता है यह tyrosine से बनता है co-enzyme Q10 यह tyrosine से बनता है और यह क्या है antioxidant है antioxidant है जो कि किस में किस में गुलेगा भई fat में ठीक है याद रखना co-enzyme Q10 जो कि tyrosine से बनता है जो कि किसमें बोलता है fat soluble antioxidants है जो कि हमारी बोड़ी मनता है fat soluble antioxidant है Q2 क्योशन नमर बारा last time में वापस revision भी करेंगे इसका tension मत रो क्योंकि हम उनकी तरह नहीं है जो एक एक गंटे में खाली 5 क्योशन, 2 क्योशन, 3 क्योशन, 10 क्योशन एक गंटे में आपका पूरे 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 पीयार यादो करने का बोला तो फिर पूरी पीयार यादो भी करेंगे ठीक है अब nutrition इसमें जादा कुछ rational जैसा है नहीं और जादा याद रखने वाला भी नहीं है लेकिन हम मेन में जाजी याद रखने की कुछ कुछ चीज़ा है ठीक है चलो अभी मैंने थोड़ देर पहले आपको essential fatty acid बताए उसके नाम वापस याद करा तो essential fatty acid तीन नाम एक दो ती अरेकिडोनिक एसिड लिनोइक एसिड और लिनोलनिक एसिड ठीक है ठीक है ठीक है अभी essential fatty acid याद हो गया है नच्ट क्विशन देगों 12 नंबर क्विशन करेक्टरिस्टी को अफ सक्सेश्फूल डाइटर्स इंक्लूड ओल अफ दो फॉलोविंग कि सक्सेश्फूल मतलब कि उत्तम डाइटर्स मतलब जो खाना मनाता है जो कहता है डाइटर्स मेनेजमेंट से मालता है वो सबसे बेस्ट कौन सा है पहला गया है मैंटेनिंग एड डेली फूड जर्नल जो कैलोरी को काउंट करें एड़िंग तो इस्ट्रिक्ट इटिंग प्लान और एलिमिनेटिंग ओल कार्भोहड़र्स फॉम देर डाइट की अपने जो डाइट है अपनी जो सारी डाइट उसमें से जितने भी कार्भोहड़र्स होता है उनको निकाल दो यह कोई सक्सेश्फूल डाइटर नहीं करता ह क्योंकि कार्भोहड़र्स भी अपने जगें एक अच्छी भूमिका निकाल निकालता है ठीक है क्यूशन देगो अगला 13 क्यूशन 13 करा ओल अब दो फॉलोविंग आर ए गुड़ सोर्स ऑफ ओमेगा 3 पुफा एक्सेप्ट इन में से ओमेगा 3 जो होता है यह ओमेगा 3 ब्र K क्यूशन 13 करा गया पुझा एक्सेप्ट का क्यूशन है एक जो है गुड़ सोर्स नहीं तो द्यान दकना क्योशन 13 जोफार acquaint पाये जाता है जैसे कि पहला अपका जो मच्छी का OIL होता है ये टबट मेंने भी ली है फिर मुझे पता चला मैंने गार मच्छी के तेल से लेती है हम नहीं लेड़ना ची है मैं लेकिन खेर लैली जो लै ली लिए बीस लौत हैं यह दूसरा के था कॉर्ण ओयल एक्ट मक्य का जो तेल होता है विस पाइल पीसरा डॉंड नट attend sie jak तो अपका मुमभी देल में मर्पनेमें आपके मक्य के देल महते हैं और आपके फिस के देल में होता लेकिन आपके जो सर्सों का तेल ओधा हुए सर्सों कातेल यह सर्सों के तेल में यह नहीं होता है क्या ओमेगा-3 या पुफा जिसे बोलता है पॉली क्या नाम से जाना जाता है ठीक है तो कहने हैं मतलब है जो ओमेगा-3 fatty acid जो होता है जो कि पुफा हमें ने बोला कि अगर आपको पूछा जाए वन ग्राम कार्वो हाइड्रेट फोर किलो कैलोरी एनरजी देता है ठीक है अब आपका 1-gram protein 1-gram protein भी आपको 4-kcal energy देता है और 1-gram हापका fat 1-gram आपका fat पूछे तो 9-kcal energy देता है या अगर आपसे पूछा ले कि निमन में से कौन सा ऐसा component है जो आपको जदा calorie देता है तो वो क्या रहेगा fat fat आपको more kcal energy देता है 9 kcal energy देता है लेकिन carbohydrate कितना देता है 4 kilo calorie energy देता है लेकिन अगर आपसे यह पूछा जाए कि कि अगर सबसे जदा सबसे fast मातराम कौन देता है सबसे fast देता है आपको carbohydrate Cars boost सबसे fast देता है और जो carbohydrate की requirement हो थे अब ऐसा मानना जाता है कि यह जो carbohydrate है यह हमारी body को लग-भग-भग 70-80% सितर से 80% जो हमारी बोडी को एनर्जी मिलती है वो कहां से मिलती है कार्भाइडरीटी तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि maximum source of energy और बोडी that is कार्भाइडरेट कार्भाइडरेट सितर से 80% एनर्जी हमारी बोडी को देता है जब एकि में कार्भाइडरेट के बाद ओफेट के बाद करूं तो ये फेट कैली 20-30% जो है ये हमें energy देता है तो फेट कतनी energy देता Block牌 को audio also 10 से 30% और तो आपसे आपसे नेकोडेट नंषी देता हैarfada जितर से 80% कार्भाइडर भाइडर और भी से 30% देता है एक ग्राम के अलावा घ्राना जान का definitive टेंने किसे जाधा सबसे जैधा एक्षाा में तो वह नो बोड़ किलोरी टेल स्वेग्राइब पुछा कि खाती जियुक है शरी क्या एक परकार की कार्वड़ इडिते 7 चार किलोह ऐंगर अलर्ड है और प्रॉटीन यह भी 4 किलोग अलरे नर्जी होए और य blas Column ज़ुकर मोशन देंसे सबसे प्रंप संसरी कर्ष ही ईंडरीट ने तो आपको विद स्क्रीन शोट और विद प्रूफ बताऊंगा कि यह क्यूशन यहां से इस सेसंग आया है अब विश्वास कर ले ना देख ले ना और जिसने विश्वास जो विश्वास करता है विश्वास कि हमें साथ जीत होती है कि एक बदिया है एक बात ही कि किसी एक जमण शादू के पास से लागिया कुछ manter लेने के लिए साधू ईस nya के iau की सादू को बիना आसा नहीं करते है लेकिन कुछ ऐसे होते ना कि माण देव मरदी ऊंचीज़स होता है तो कुछ-कुछ ऐसे मान्यता है कुछ रिचूल से जिसमें कुछ यूज करते हैं बाकि हर कोई सादू जो सादू मात्मा जो बड़े संत हैं ये कभी भी ऐसे मादगीय मदीरा वगरा इसे कुछ चीजों को यूज नहीं करते हैं लेकिन कोई होते हैं देवी की वक्त वगर ऐसे कुछ हो कभी कभी तो वह कोई करते हैं तो कोई था थोड़ा सा नसे में था हलका सा और उस समय कोई वक्त चला गया कि मुझे कोई मंतर दीजिए तो मैं उस मंतर का जाब करूंगा तो माराजी ने उसको मंतर दे दिया और मंतर क वह जाब करनी लेगा वो थोड़ा सी घ्र में थे तो उन्होंने कुछ मंतर जो है सैडिंग से उच्छारण से उच्छारण उसको शिखा यह नहीं क्या होता है उसने गलत उच्छारण करना शुरू कर दिया कोई देवी का मंतर था एक दिन देवी प्रकट होगी और देवी प जगन से तु ये मंतर का जाब कर रहा है लेकिं ये मंतर तु जाब कर रहा है वो थोड़ा गलत है तेरा उत्चारण गलत है उसने का अगर उत्चारण गलत होता तो आप प्रगट नहीं होता है आपको प्रगट करने के लिए मैं इस मंतर का जाब कर रहा था आप इसे इसलिए जद आपने समय को आपको थोड़ा दिमाग लगाओ यार हर किसी के पिछे मत भागो में यह क्योंकि मेरा इत्यास रहा है आप मेरे इस चैनल पर देख सकते हो थर्ड यर सेकेंड यर फोर्थ यर तक बच्चों का किस प्रकार से उनके साथ रहा लेकिन अब जब देख आपको समय वेस्ट करना क्योंकि 10,000 की वापस नहीं आने वाड़ी है ना नर्सिंग वापसर की 10,000 की वापस नहीं आने वाड़ी है और अगर तुम ऐसे ही गूमना है तो एज यूर विस चलो वीजो फॉविभी नूट्रिंट प्रोवाइड एन्रजी फोर बोडी कि वूशन पूल सा जा रहा है पिट जिए फ्ज प Bring she होता है तो सबसे बेल आपको यह तो पता हो लिपीड कितना होता है तो यह लो साब आपको की एक्स्ट्राक्यूशन की बहुत सार है कितना एक्स्ट्राक्यूशन चाहिए बतो एक एंटे में कितना करा थे हम भी तो देखें कितने करा देंगे हम भी लिपीड की बात करें लिपिड होता है तुम्हारा डेरी वेट्यूस डेरी वेट्यूस कितने परकार के लिपिड होता है तुम्हारा डेरी वेट्यूस डेरी वेट्यूस कितने परकार के लिपिड होता है तुम्हारा डेरी वेट्यूस डेरी वेट्यूस कितने परकार के लिपिड होता है तुम्हा लिपीड इन दा बोडी हमारे बोडी के अंदर तो सबसे मस्ट कोमन लिपीड होता वो क्या होता है ट्राइगलिसरेड होता और लगभग लगभगी 80 से मैसा कह सकता है चलो 99% ही का दू यार लो अगला आजवो अगला कंपांड लिपीड के अगजाम लिपीड के एकजापल होता है फोसपालिपीड जो कि 99% अगला क्या हो गया होता है Phospholipid, glycolipid और lipoprotein और derivativen की मैं बात करू तो derivativen का होता है cholesterol और alcohol cholesterol और alcohol तो अगर तुम्हें तुम्हें पुछे cholesterol इस है तो neorry not forget cholesterol इस है lipid और कौन सा derivative lipid तो cholesterol इस है lipid कौन सा अ świat है? derivative lipid cholesterol और alcohol किया होते हैं? derivative lipid होते है ठीके जी तो इसका अंसर क्या चला जाएगा compound lipid पूचा था तो compound lipid का अंसर चला जाएगा phospholipid ठीके next question cholesterol is जे compound lipid gene नहीं compound में तो phospholipid glycolipid glycoprotein होते हैं simple lipid gene नहीं simple lipid में triglyceride होते हैं alcohol यह नहीं alcohol यह क्या पूच रहा है elephatic alcohol elephatic नहीं होता cholesterol क्या है derivative lipid है अगले क्यों पूच रहा है कि example पर simple lipid simple lipid का example क्या है अभी हमने पढ़ा क्या है triglyceride simple lipid का example क्या है triglyceride sorry lecithin क्या बेटा ही lecithin तो एक परकार का lipid है जो क्या करता है बदाऊ lecithin क्या करता है यह दूसरे lipid को उठा करके किस में बेज़ता है liver में बेज़ता है और liver में फिर इसका क्या होता fat का emulsification होता है याद हुई चीज है याद हो रही है चीज है होनी भी चाहिए a lipid can restore in the body as a food resource because they are यह जो lipid है यह हमारे body में store होता है क्यों भाई यह lipid हमारे body में store क्यों होता है reserve food के रूप में store क्यों होता है क्यों यह जो lipid है यह urine के थूरू यह stool के थूरू पूरे बार नहीं निकल जाते क्यों आपका पेट के उपड़ जो आपकी चमड़ी आ रही है क्यों आपकी चर्भी बड़री क्यों भाई क्यों आखिर पूचता है भारत सब्सक्राइब बता देना एंकर का नाम कोह नहीं पूचता है भारत का एंकर का नाम बताओ तो lipid can be store in our body food resource क्योंकि यह जो lipid होते हैं जहां दखिए कि जो lipid होते हैं जो fat होते हैं कहता है ना fat जम जाये तो जम जाये fat जो है water में insoluble होते है यह water में गुलंसील नहीं है water में क्या है insoluble है water में गुलंसील नहीं है अगर fat water में गुलंसील नहीं है fat अगर water में insoluble है इसलिए ये fat हमारे body में store हो जाते हैं हमारे body में जम जाते हैं तो answer मार दो पचीड insolubile aqueous solution ये हमारे जो है aqueous solution में क्या होता है insolubile होता है ठीक है qeisher अगला अगला question कहा रहा food contain 13 gram fat 31 gram carbohydrate 5 gram protein अब देखो कर लो बिल्कुल simple simple से तो क्या रहा है 13 gram क्या बोल रहा है 13 gram fat और तुम्हें पता है 1 gram fat किते calorie energy देता है 9 kilo calorie energy देता है तो 13 और 9 से multiply करेंगे तो 117 31 gram carbohydrate और 1 gram carbohydrate किते calorie calorie देता है 4 kilo calorie तो ये लो सर 3 और कितना होगा 124 5 gram protein और protein भी कितनी देता है 4 तो 5 होगे 20 अब जोड़ दो 117 प्लस 124 प्लस 5 कितने होगा है लगभग लगभग प्लस 5 क्या 20 नहीं तो लगभग लगभग होगे होगे तुम्हारा 261 kilo calorie कितना 261 kilo calorie अग लागेशन पूसे जा रहा है अरुपाई इस पार PDF छोटी करवाण ये पड़ी है बड़ी बनादी उना ले तो Basic Structure Unit of Protein Protein की जो Structural Unit है वो क्या होती है तो तुम्हें पता होना चाहिए कि जो Protein की Structural Unit होती है Protein is made up of Protein किसका बना होता है तो Protein बनते है भाहिया Amino Acid कि किसे बनते है Amino Acid से इसलिए इन Amino Acid को बोलता है Structural Unit of Protein Protein की क्या बोलता है Structural Unit Basic Structural Unit of Protein is Amino Acid और कौन सा Acid Amino Acid क्योशन पूचा जा रहा है What is the end product of Protein ये Protein वापस तूटेगा तो जो सबसे लास्ट में छोटे मोलीकूल से में तूटेगा उन्हें क्या बोलेंगे उन्हें Amino Acid बोलेंगे और वापस इन्ही Amino Acid से क्या बनता है Proteins बनता है तो Protein Amino Acid के Derivate ये उसे होते है बात नहीं समझ गए अब Amino Acid भी दो टाइप क्या होते है एक होते है Essential Amino Acid एक होता Non-Essential Amino Acid तुमसे पूछ रहे Essential Amino Acid Essential Amino Acid क्या होते है ये अब इनमें पूछा NOT कि इनमें से कौन सा है Which among of these Which among Which these अरे भाई Among these which is not Essential Amino Acid कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो Essential Amino Acid नहीं है तो तुमें नहीं का पूछा है अगर तुम बता होगा मैं तुमें Essential Amino Acid बता दू तुम नहीं तो ढूछा है Essential Amino Acid की ट्रिक क्या होती है वो भी समझे लो Essential Amino Acid होते है अब Essential Amino Acid क्या होता है बो देखो पहला तुम कैसे भी याद गरो लेकिन मैं तुमें याद गरा Total Amino Acid की वेल्यू दिया रिखेगा Total Amino Acid होते है चोईस केतरा होते है Total Amino Acid चोईस Essential Amino Acid मैं से आपके तीनर केतरा होगे देखो लग बग 9-10 है केतरा है अब 9 भी है 10 भी है कैसे मैं तुमें बता होगा कैसे चलो एक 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 सुरुवात करता है पहला एक होता है Tryptophen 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 दूसरा होता है Threonine Methionine Histamine Sorry Histidine Histamine दुबह होगे है Histidine और बोलो Leucine इसके में ट्रिक बता देता हूँ आपको उस ट्रिक से याद करना आपके लिए एजी रहे है इसकी ट्रिक क्लिक हो यहां पर में लिक देता हूँ VIP Hall में TT VIP Hall में TT V से द्यान अब देख तुम जो नाम में तुम आगे देख लेना तुम सर्च में कर लेना मैं तुम नाम बता रहा हूँ कितने होगे एक, दो, तीन, चार, पांट, छै, साथ, आट, और नो, दस ऐसे तुम दस होते हैं लेकिन अगर आप से अडल्ट में पूचे तो अडल्ट में होंगे नो और इंफेंट में होंगे दस कैसे देखो B मतलब होता है Welline I मतलब होता है Isolucine P मतलब होता है Phenyleninin H मतलब Histidine A मतलब Arginine इसको थोड़ा सा मामलब पकड़ो Arginine को Arginine क्या होता है यह लेट वगरा energy वगरा देता है हमारे अडल्ट में इसका कुछ ज़्यादा योगदान है ने अडल्ट में हम इसको बोल देते है Non essential amino acid लेकिन इंफेंट में क्या होता है essential amino acid अब essential amino acid का मतलब यह नहीं है जो जरूर ही है अभी मैंने बदाया था essential amino acid का मतलब यह होता है कि ऐसे amino acid जो हमारे body के अंदर बंते नहीं है हमें वो क्या करना पढ़ते है बाहर से लेने पढ़ते है अडल्ट में तो non essential है हमारे body में रहता है लेकिन infant हमें इसक्राइन क्या करना पढ़ता है इसलिए अगर तुम्छ अडल्ट में essential amino acid के लिएते न होता है को सिद्ध याद रखना है मिठ्ध्योनिन टी मतलब ट्रिप्टोफेन और टी मतलब थाइरोनिन ठीक यह सारे सार नाम आप जो है देख लेना मेने नाम आपको बता दिये हैं तो पूचा इन में से कोण सा इसे इन से लमाई वाशिट नहीं है तो किसमें पूचा है देखो ट् हम इसको अरजीन को नहीं मानते हैं लेकिन अभी या चाइल्ड ही हो सकता है तो आप cancer का चला जाएगा alanine alanine कोई भी ऐसा amino acid नहीं होता है essential amino acid आप नेमट essential amino acid एनको क्यों बोला जाता है क्योंकि यह हमारे life के लिए ज़रूरी है नाइ प्रोडूजिन और बोडी नहीं, नाट प्रोडूजिन और बोडी, यह हमारे बोडी में प्रोडूजिन नहीं होते हैं, हमें इंको बाहर से लेने पड़ते हैं, इसलिए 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 और इंव्हे जो फिरक हह दरिएक कि कूछ सकत होगा। यह स्पिलिंग से देखते हैं, अजुद है कि इस में अग्सपिलिंग बताइए, प्लसलेगा। क्योंकि इतना टाइम नहीं बच्चा कि मैं एक एक चीज़ों को आपको सिर्फ प्यार के एंसी क्यों करने उससे सोल्व करो होगी है क्योंकि एक मैंने में लगबग सारी वेक एंसी है क्योंशन फसान है अपने को एंटिफायए इसेंट सेल अमाइनो एसीड फॉलौविंग इन मैंसे कौन कौन से इसेंचिल माइनो एसिड है तो देखो तुम non essential आमाईनों से डुक्राइद मत रख ना तुम हले essential को रख लो अगर तुम essential को रख लोगे ना तो जो नो न होगा वो बच्चा हो कौन सा होगा फिर नॉन इचेंचर तो मैं सारे नाम वापस एक बड़ ट्रिक बता देता हूँ वी आईपी होल में टीटू टिप्टोफेन थाइरोनिन ठीक है यह अब आपका हो गया मिठ्षोनिन, हिस्टिडीन, अर्जिनीन, लाइसीन, लिूसीन, वेलीन, आईसोलिूसीन और फैनेल अननिन ठीक है अर्जिनीन का करण से तो पुदिया रखना जो छोटो बचों होता, अडेल ट्रैक नहीं होता है नेट पोटीन, यूट्टाइज़ेशन इस मैक सिमग फोर, अच मीन डर्बक उलता है इसको बोलते है NPU क्या बोलते है NPU आपसे ट्रिक्टिशन पूचा जा सकता है NPU की फुल फॉर्म पूची जा सकती है NET PROTEIN UTILIZATION NET PROTEIN UTILIZATION यह हम NET PROTEIN तो UTILIZATION है यह किसलिए करते हैं यह मेजर करने के लिए करते हैं PROTEIN की QUALITY को कि जो PROTEIN हम जो ले रहे हैं उसकी QUALITY कैसी है उत्तम QUALITY का PROTEIN कौन सा है तो तो वे इसका भी एक confusion आज़ा बहुत बड़ा दूर करना हूँ याद रखना है यहां से PROTEIN के हम जो है QUALITY को देखता है यह PROTEIN जो है मैं ऐसे बात बहुत तो PROTEIN को हम दो भागों में डिवाइड करता है कितना भागों में डिवाइड करता है दो भागों में डिवाइड करता है आपका PROTEIN A आप PROTEIN B PROTEIN A को बोलता है FIRST class PROTEIN PROTEIN B 누가 second class PROTEIN अगर आपका PROTEIN एक मीट इन से मिल रहा हो तो उसे बोलता है first class protein क्योंकि इसमें protein लग भग लग 90 से 100% protein पाय जाता है एग, meat और milk मार लो चोले लेकिन हाँ, एग, milk और meat second class होता है जो कि vegetables, आपकी pulses इनसे मिलता है उसे क्या बोलता है protein type B second class तो सबसे जद्ध अगर कोई protein की बात करें तो मैं कहता हूं एग में सबसे जद्धा protein अब ऐसा तुम्हें पता ही है लेकिन एग में लेकिन अगर तुम्हें से क्यूशन बोलता है एग, meat, milk तो फिर तुम confuse हो जाओगे एग में प्रोटीन होता है लेकिन तीन option साथ मुझे देग जैसे तो confuse हो जाओगे तो हम बात कर रहे हैं कि एग के अंदर सबसे जद्धा protein पाया जद्धा है एग में जो protein होता है यह सबसे जद्धा होता इसलिए हम एग के protein को बोलता है referral protein एक के protein को नाम होता है referral protein और तुमें में एक चीज बता दो आज आज इतनी बड़ी चीज बता रहोगी तुम याद रहोगे आज की चीज यह है कि मेरा तो introduction आप जानते हैं नहीं जानते मुझे पता नहीं क्या कुछ है आपको पता है या नहीं है लेकिन है सबसे बड़ी चीज बता दो पता हूं कि जो हमेजा बड़े के पीछे भागता है वो छोटे से ता है है कि सद्धित बढ़े के सथे लिए best are the consumers चौट्र मारता है अगर network अब चलाग मारणे की local तो बहुत सार लोकों को लगता रहा है यार यह क्या पड़ना यह क्या पड़ना यह क्या पड़ना यह तो मैं सेल्प कर लूँगा तो कर ले अगर सेल्प बच्चे कर सकते हैं तो कर लो सेल्प ट्राइ करके देखो एक वार कितने सेल्प तुम पहुचते हो ठीक है लेकिन हाँ मेरा उदेश ही यह है कि अगर मैं चलो जब जंग छेड़ी तो फिर जंग को खतम करके ही मानेंगे है ना इसलिए तुम हाई हाई क्लास से तुम्हारी जो आदत है न वह थोड़ी से अलग है अट क्या आदत है तुम क्या करते हो हाई क्लास देखते हो हाई क्लास कमें तो समझ मारा है तुम सीधा नोट से मेंस के उपर फोकस कर रहे हो भाई पहले प्री तो निकाल और प्री यहीं से आएगा प्री करेगा तो मैंस से हनुड्र से हंट्रेड परसेंट होता तो स्मय है मार SAT और इख फोल प्रोटी और रिकोईर फोर कि हमारे बोडी में ब्रोटीन की जरुरगा ही है deciding किया करता है जिश्य ये प्रोटीन हमारे वुंड को कही करने में सबसे है वुंड ही लिग हो अगर आपका बर्न का है तो बरन में भी वुंड ही लिंग करनी है वुंड हीलिंग में हमारे ऊसल स्ट्रौ抗 करने में ठीक है इन सबसे ज्रीजोर करwater प्रोटीन से वेट रिडेक्शन होता है, कैल्सियम का अब्जॉप्शन होता है, भाई यह वेट रिडेक्शन नहीं होता है ना कैल्सियम का अब्जॉप्शन होता है, इससे, maintenance for body tissue बिल्कुल, protein हमारे body tissue के लिए maintenance है especially wound healing में, wound को growth, body को growth करवाने में, body muscles में, growth में, protein ज़रूरी है As a nurse, you are a client, you are, you teach a client who had surgery, surgery होई है तो बताओ भईया, जहाँ पर surgery होती है, surgery होती है, वहाँ पर cell break होती है कि नहीं होती है Cell break होती होती है, हमें किस की जुरूत पढ़ती है, wound healing में, protein की तो तुमसे पूछा जारा, surgery, to increase the, which nutrient to help with tissue repair कि tissue repair में कौन सा nutrient ज़रूरी है, very, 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 very star mark लगे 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 कि tissue repair में कौन सा protein की ज़रूत होती है, तो तुम्हें protein की ज़रूत होती है मतलब कौन सा nutrient की ज़रूत होती है, protein की ज़रूत होती है और मैंने तुम्हें बता है था nutrient के classification शुरुवात में यहाँ देखनी है nutrient के दो classification होता है macro और micro macro को क्या बोलता है proximal principle क्यों हो क्यों हो कि यह bulk बनाता food का micro के example में तुम्हें बता है micro दो प्रकार को होता है vitamin और minerals याद रहेंगे vitamins and minerals और मेक्रों होते हैं वो क्या होता है protein fate, carbohydrate protein fate, carbohydrate होते है macro में और micro vitamins और minerals होते हैं बिल्कुल याद रहेंगे और बता दो चलो वो पूछ लूँ क्या essential fatty acid पूछ लूँ essential fatty acid कितना होता है 3 कौन-कौन से बता हो जरा और बताओ एक और अर्केडोरी कैसे डोता है दूसरा बताओ, दू और बताओ और बताओ और एक और अर्केडोरी कैसे डोता है दूसरा पिच्छ जाना पड़ेगा कि तुम्हें चलो ठीक है, comment बता देना ठीक है how many calories are provided 1 gram of protein 1 gram protein कितनी kilo calories दाता है कितनी बार पूचा जाएक कुशन है कितनी बार पड़ेगा हमने कितनी 4 kilo calorie energy दाता है ठीक है भाईया which one of the following is not a body building food इन मैं से ऐसा कौन सा है जो कि body building food नहीं है which one of the following is not a body building food बताओ meat, pulse, egg, fruits meat में भी protein होता है pulse में भी protein होता है एक में भी protein होता है लेकिन fruits में protein नहीं होता है तो answer क्या चला जाएगा fruit क्योंकि fruit में क्या नहीं होता है protein नहीं होता है बलकि meat, pulse और एक में protein होता है ठीक है हाँ तो भई comment कर दी होगे उसके और अगर आपने comment नहीं किया है मैं आपके लिए बता देता हूँ comment कर ला ना क्योंकि भी live session नहीं चलता है जब live चला हैंगे तो फिर आपकी comment भी देखेंगे अब भी आप थोड़ा सा ऐसे ही चलो ठीक है तो एक तो अर्कडोनिक असीड था दूसरा linolenic acid था और किसरा linolic acid था ठीक है अर्कडोनिक और यह भी कौण से टाइप का अल्फा टाइप का याद रखनो बूलना नहीं है linolenic, linoic और अर्कडोनिक यह क्या है essential fatty acid था और बताओ एक मातर हमने पढ़ा था क्या एक मातर को एंजाइम सोरी या एक मातर antioxidant चलो यह बता तो which one of the following food step is a good source of protein इन में से सबसे जादा good source of protein क्या है green vegetables यह विटामिन B12 होता है इसमें तो fruits, fruits में होता नहीं है cereals, दाले है pulses cereals मतला और बुन्वा अन्नाच दाले होते हैं पलसेज चलो, milk and milk product क्या अंसरे दला जाएगा सिधा सिधा milk and milk product in protein classification class A अभी बताये था थोड़े देर पहले class A और class B class A को मैंने का था first class क्याते है class A को क्या नाम दिया था first class और यह first class क्या होती है भाई यह बताऊ first class होती है animals proteins यतने भी होता है animals proteins हमें क्या मिलता है meat हमें क्या मिलता है egg तो animals protein जितने भी होते हो, क्या होते है, class A type के, भूलिएगा, नहीं, भूलना मना है, which instruction, which when, sorry, when instructing a patient about a diet, proper diet, which among of the following would be considered as a complete protein, इन में से complete protein कौन सा है, complete protein का मतलब ऐसा protein जिसमें, complete protein का मतलब क्या होता है, जिसमें समपूर, पूरे के पूरे essential amino acid, पूरे के पूरे essential amino acid present हो, उस protein को बोलते हैं, complete protein, तो sir, complete protein एक वा protein होता है, जिसमें पूरे के पूरे essential amino acid का होते है, present होता है, क्या गलता है, आपका biological complete protein और अभी थोड़ी देर पहले मेरा बता है था ऐसे proteins होते है हमारे एग में एग में 99 percentage क्या होता है protein होता है इसलिए हम इसको क्या बोलता है अगला question भी आगा referral protein referral protein is referral protein बोलते है क्यों कि यह क्या है ठीक है अगला question यह थोड़ा हट के question आया वापस की lysine is found in ध्यान रखिए का यह लाइसीन क्या है सरीय तो essential amino acid है lysine, leucine, tryptophan, phenylalanine ठीक है अरे याद रहेगा methodonic acid और वाँ arginine सरीय तो बच्चों में होता है adult में नहीं क्या बात करते हो बहुत सारी चीज़े सीख लिए रभाई तो आज है तुम ने तो बहुत सारी चीज़े सीख लिए और मेरा यह मानना है कि चाहिए तुम मुझे मेरा यूज जहां तक मानना है कि अगर आप PhD के professor से पढ़के भी आपको कुछ याद नहीं होता है आपको बार बार रिविजन मारना पड़ता है रटा मारना पड़ता है याद करना पड़ता है उससे अच्छा है तो फस्ट एर के किसी बच्चे से पढ़ लो अगर वो तुम्हें अच्छे से समझा पाए त्यान रखिए गए छोटी-छोटी चीजों को छोटी-छोटी चीजे आपकी जीवन बहुत बदला कर सकती है ठीक है लेकिन हाँ continuity एक जगे पर ही रखना lysine जो है वो कहां पर पाए जाता है milk में, pulses में, दलिया में या राइस में दलिया और राइस को छोड़ो अब बच्छे कोण से दो चीजे या तो pulses होगा या फिर milk होगा क्योंकि दो लों में प्रोटीन होता है और lysine जोटीन होता है और lysine जोटीन होता है तो answer तो दो में से एक जाएगा लेकिन तो मैं बता दूँ कि milk के अंदर नहीं बले कि यह किसमें होता है pulses के अंदर तो जिया रखेगा pulses के अंदर आपका सबसे ज़्यादा मातरा के अंदर दालों के अंदर होगे पूछ ले कि दालों में सबसे ज़्यादा क्या होता भया सोया बीन क्या है सोया बीन भी दाड़ा है तो SoYaBeen में भी क्या होता है Lysine और Polseyes में भी क्या होता है Lysines ठीक है भईया Next देको Gluten, Lysine Lysine अर भईये Glysine नहीं था ये Lysine था QA तैक में रहलीकिसी Mistake और हाइ हाइ गलती से क्या हो गई भईया इसके Mistake हो गई इस क्यूशन में है, जो क्यूशन अभी बुक में भी गलत हैं, तो ध्यान रखेगा इसका आंसर या तो जाएगा लाइसीन, क्या जाएगा, लाइसीन जाएगा, वो क्या बाता, अल्यूसीन इसने दे दिया, ठीक है, इसने प्रोटीन की कमी हो जाएगा, तो चलो, कि भाई जब प्रोटीन की कमी हो जाती, तो क्या देखने को मिलता है, मैं तुम्हे एक चीज़ बता दू, हलका सा तुम्याद रखना, इंक्रीज ब्लीडिंग टाइम, ब्लीडिंग टाइम से कोई इस तान का नहीं है, अब यह देखो, नेगिटिव निट्रोटीन ए सो पॉजिटिव नीट्रोटीन पेस, यह क्या होता है, इनको समझते है, तो पहले हम यह समझ लेते हैं कि बई, नाइट्रोजन अच्छा बेलेंस है ना तो पहला हम यह समझ लेते हैं कि नाइट्रोजन बेलेंस क्या होता है हम यह कहते हैं कि नाइट्रोजन बेलेंस का मतलब होता है जितना हमने नाइट्रोजन इट किया जितना हमने नाइट्रोजन खाया और जितना हमारा वापस एक्सक् बढ़ाबर बैलेंस किसे निकालते है दो नहीं क्यातना जड़ा इन दोनों कहुंता है कि युफरेंस में करते हैं अब कभी क्या होता है कि ल id comp markets go or do饅च वेच्व जझी जरा हो रहा है एक्सकृत पलु इंग्रीज हो रहा है तो एक्सकृत इंग्रीजर रहा है है तो हम ङहां गतलब ऐंधिन सई इन गेकिजीद से तक अम पैसे बहुत आ Strength है यहां अर आब तो प्रोटिं की ले तो प्रोटीन कम खाओगे और अगर ज्यादा निकलेगा तो इससे क्या बोलता है नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस तो पूछा जाता है क्यूशन में या फिर आप यासा समझ लो फ्रोटिन अपका जैसे बर्न है अगर किसी भैटिकर बर्न हुआ जल गया तो बोड्य से क्लिए हऊगा प्रोटीन ज्यादा होगा ओझावाली कंडिशन क्या होती है नेगेटिव तो आमसे के चला जाएगा इसका नेगेटिव नाइड रूजल भैलेट्स तो प्रोटाइन की डिफीजेबिंस否 में क्या देखने कोमलता है नेगेटिव रूज भैलेट्स और nitrogen balance के लिए डाइग्नोसिस करने के लिए हमें कि टेस्ट करते है उसका नाम होता B.U.I.M. Blood Urea Nitrogen तो Blood Urea Nitrogen किया जाता है ये nitrogen balance को देखने के अंदर करते है nitrogen balance क्या होता है मैंना भी बताया nitrogen balance मतलब कि जितना हम खा रहे हैं और जितना जो निकल रहा है उनके बीच के minus को क्या बोलता है nitrogen balance याद रहेगी चीज़े या फिर नहीं रहेगी The amount of a protein required by an adult एक adult के अंदर पर रेक कितना protein मांगता है क्यूशन आपसी ये पूछा चाहरा है पर कैजी पर वेट में ठीक है एक मिटे ना आपको protein पूछा जारा adult के अंदर तो ध्यान रखिएगा adult के अंदर जो protein की requirement रहती है adult में protein की requirement रहती है 1 gram protein पर कैजी पर वोडी वेट तो अगर एक 70 kg का आदमी है पूछा protein तो ध्यान रखिएगा 70 gram उसको पर ले protein की जरूरत होगी ठीक है तो एक gram protein पर कैजी पर वोडी वेट के हिसाब से आपको जरूरी है क्यूशन हमने 40 कर लिए भाई मुझे लगता है अभी समय लग एक गंटा भी नहीं होगा और कितनी चीज़े तुमने सीख ली वो तुम्हें भी पता है बहुत सार बच्चे हैं जिनको खाली उसी में मज़ा आता है तो फिर वो वही काम करेंगे ठीक है इसे कौन से पॉली से करा है जो हमारे हुमन एंजाइम के द्वारा वो डाइजेस्ट नहीं होते हैं तो ध्यान रखिएगा यह पताना नाम आपने सेलूलोज जो कि प्लांट्स के अंदर होता इसलिए तुम पतियां नहीं खा सकते हैं पतियां आतना खाके जिंदा रह सकते थे लेकिन आपके सरीर में जो सेलूलोज है वो डाइजेस्ट नहीं होता आपके जो हमन एंजाइम से वो उसको डाइजेस्ट नहीं करते इसलिए तुम पतियां नहीं खा सकते बात आईगा समझ में आंसर क्या चला जाएगा अगला पूछा जारा वीज वन ऑफ द फॉलविंग कंसेंट्रेशन इस हाइस्ट हनी सुगर यानि कि हनी सुगर जो है सबसे ज़दा किसके अंदर प्रजेंट रहती है तो कोन से हनी के अंदर कोन से परकार की सुगर आपको देखने को मिलती है सपसे ज़दा मात्रा में कौन सी सुगर आपको देखने को मिलती है तो आप कसी दसी दान से चलाचाहिए ये होती है Fructose Honey के अंदर सबसे ज़्यादा कौन सी होती है Fructose देखने को मिल दिये अगला पुछा जा रहा Lactose present in the milk अब तुम्हें मैं बता दू यह समझेना थोड़ा साथा North Set के क्यों शले यह जो आ रहे हैं वो वाला वो वाले हैं तुम कैसे समझो के देखो सुक्रोज Lactose और Maltose अब तुम्हारी ट्रिक जो तुम नाम बढ़ाओ ठीक है यह लो साब संकर जी यह लाल जी और M आपकी साब से कुछ भी सेट कर लो पीछे तो ठीक है अब सुक्रोज अब देखो एक होता है सुक्रोज एक होता सुक्रेज और जिसके पीछे एज लगा है मतलब एंजाइम है लेकिन हम यह आपके क्या लगा रहा है जैसे ग्लुकोज ओज लगा तो इसी प्रकारिया होता सुक्रोज Lactose Maltose देखो Lase नहीं लगाना है Lose लगाना है कहाने का मतलब जैसे समझे रहाना है जैसे यह देखो Maltose लिखा हुए यह Maltose यह Lactose ऐसे और रगर इसके पीछे A-S लगे है A-S इसका मतलब एंजाइम बन जाएगा तो सुक्रोज Lactose और Maltose जो सुक्रोज बनता है वो किससे बनता है यह IMPORTANT है क्यूशन यह बहुत ज़दा IMPORTANT है तो सुक्रोज बनता है Glucose प्लस Fructose से Lactose मनता है Glucose प्लस Galactose से और Maltose मनता है Glucose प्लस Glucose से ठीक है सुक्रोज किससे बनेगा Glucose प्लस Galactose से Lactose किससे बनेगा Glucose प्लस Galactose से और maltose किसे बनेगा glucose plus glucose है तो तुमसे क्यूशन पूछा गया lactose present in milk is कि भी जो lactose milk में होता है तो अब तुमसे ये भी क्यूशन पूछ सकता है कि lactose किसमें पाए जाता है? milk में honey में क्या पाए जाता है? fructose और lactose किसमें पाए जाता है? milk में ठीक है तो जो lactose है जो कि आपके milk नहीं होता वो क्या है तो भाईया lactose तो disegaride है मारो बचीड disegaride lactose क्या है? अगला ग्यूशन पूछ रहा है कि lactose is composed of following two sugar कि lactose कौन दो sugar से milk करके बना है अच्छा तुम्हें ट्रिक बता देता भ्याद करने की तुम भी क्या याद रखोगे यार देखो अब इसका संकरलाल इसका तुम कोई भी पिछे नाम सोच ले ना ठीक है जी एफ किसकी, जीजा की और जीजा किसका, जीजी का अड़ जी एफ किसकी, जीजा की जीजा किसका, जीजी का याद हुई GF किसकी G जाएगी G जाएगी किसका GG का ठीक है ऐसी ट्रिक याद रिखना तो अब तुम से पूछ रहा है Lectose यह रहा साब GF किसकी G जाएगी G plus G है यहनि glucose plus galactose glucose and galactose की होती है आपकी lactose याद रहे हैं कि तो lactose किसकी होती है glucose and galactose बाद ही समझ में अगला क्यूशे Which statement about food and nutrient is not correct Food और nutrient के बारे में ऐसा कौन सा statement है जो सही नहीं है पहला बूच रहा है Food also perform a function to satisfy emotional needs like sense of security and attention अच्छा दूसरा देखो Stars found in cereals is an example of a protein in food अच्छा अगला देखो हाली तुम इन दीजों को x के नहीं का पे देपन sorry इस क्यूशन को वापस ही गड़ देखो है हाँ अगला क्यूशन देखो Which statement about the food and nutrition is not correct इन में से कौन सी चीज़ जो है गलत है पहला गरा Food also perform a function of satisfy emotional needs like a sense and security attention चलो कोई बात रहें परफॉर्म करता ही कि हमार जूशन लीड्स है उसको भी क्या करने में चलो satisfy करने में अगला देखो stars found in cereals cereals का मतलब होता भई anach और anach में क्या पाई जाता है stars पाई जाता है ठीक है इस एक्जांपल प्रोटीन गलत बात है यह प्रोटीन के एक्जांपल नहीं है ठीक है तो यह किसके एक्जांपल है और किसके एक्जांपल है अभी मैंने बताई था थोड़ी देर पहले cereals में क्या होता है cereals मतलब starts और इस चार्ट मतलब carbohydrates और carbohydrates का मतलब इसमें कितने carbohydrates होता है तीन परकार के और कौन से इन परकार के लेकिन cereals में सबसे ज़्यादा कौन से होता है पोली, से, राइट, ठीक है protein किसम होगा भाया मैंना भी तुम्हें बताई था protein के अंदर सबसे फर्स नमर पर कौन से आएगा एग, यह ध्यान एक सबसे फर्स नमर पर आएगा पर आपको याद होगे और अभी भी तुमको याद नहीं वो तुमारी अलक्से बढ़जी अगला क्विशन पूच रहाए कि कार वो हाइडरेट से कितनी एनर्जी मिल रही है तुम्हें मुना यह पूचा जा रहा है कार वो हाइडरेट से कितनी एनर्जी मिलती है बोडी को मैंने तुम्हें पहले बता दिया शुरुवात के सेसन में मैंने का कितना गा था कितनी मिलती है वही अर 90 से 100 तो नहीं मिलती है 50 से 70 अर 90 पचास तो कम हो गया 40 से 50 ना 80 से 90 क्या अंसर बचीट मारोगे यहाँ पर 80 से अर एक मिनिट 90 अगे नहीं पर सोरी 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 यहाँ पर कितरा 50 से 70 है ना तो maximum 70 तक मिलेगी ठीक है 90 नहीं मिलेगी क्योंकि मैंने तो में सुरुवाद के सैसर में बताए तो कार्बोहाडरेट कितनी देता है 60 से 70 परसेंट कार्बोहाडरेट कितनी देता 6 से सितर और फेट कितनी देता लगवग 20 से 30 तो फिर 30 कहां जाएगे अगर हम नबबे कर लेंगे तो क्या आँसर चला जाएगे फिर इसका B 50 से 70 परसेंट शुरुवाद के सैसर में बताए तो याद बरो 50 से 70 मिलते हैं कार्बोहाडरेट से और 20 से 30 मिलती तुमारी फेट से ठीक है अगला किशन पूसर आए तो में कि इन इन इंडियन डाइट कार्बोहाडरेट कांस्टिक्यूट तो फॉलोविंग परसेंटे जो टोटल बोडी इंटे कार्बोहाडरेट से 35 सिद्धा आंसर लगा दो 60 से 80 कितनी मिलेगी 60 से 80 कार्बोहाडरेट से यहाद हुई चीजे चल अगला किशन पूछ रहा है तुम्हें फेट से कितनी मिलती है फेट से कितनी मिलती है 20 से लगर के 30 परसेंट तुम्हें फेट से मिलती है तो ऐसे याद रोको 20 से 30 फेट और 60 से 80 से तुमारे कार्भो हाइटर्ट से अगला क्यूशन यह होगे 50 किस है अपने 50 होगी 50 maximum source of energy in our body कि हमारे body में maximum source of energy क्या है यानि कि सबसे ज़्यादा हमें energy कहां से मिलती है तो भाया जांसे आपको 80% energy मिलती है 60-80% वो ही highest होगी क्या होगा answer कार्भो हाइटरेट अगरे तुम्हें food का पूछ है तीन नाम देखर के कि कौन सा food ज़्यादा produce करने की समता रगता है तो फिर आंसर जाएगा no फेट पे है जो कि 9 किलो केलोरी energy तुम्हें देता है इसी के साथ आपके 50 MCQs जो की nutrition के है with rational हमें अच्छे से समझ में आगे 200 MCQ है 5 वीडियो में पूरी nutrition complete और देख लेना सर्च कर लेना YouTube पे तुम्हें कहीं मिल जाए तो बता देना और या मुझे ये भी बता देना एक paper में अगर इसके 4 question आते है न nutrition के अगर बाकी कोई दूसरा local paper हो रहा है तो उसमें लगबख 4 MCQ आएंगे और 4 MCQ अपनी बहुत बड़ी भूमी का निबाता उस paper के अंदर बात आई समझ में इसी के साथ अगर आपको हमारी class अची लगती है अगर आपको कुछ समझ में आया और वाकिए अगर तुम्हें दिल से समझ में आया और तुम्हें पच्छास MC को याद हुए तो फिर समझ लेना अपने सारे दोस्तों को बता देना कि बिना वालतू तुम अपने यूट्यूब चैनल पर करवाया ताकि बचों की help हो और आज काफी सार बचों को उनसा benefit मिला और यहां तक मैं आपको बता दूँ कि राजस्तान University of Health and Science में 85% के साथ में पिछले साली 4th year के अंदर एक लड़की टॉपर हुई है यह अपने ही चैनल से हैं हम कोई किसी क्योंकि हमेंसा ध्यान रखेगा जिसकी उंची दुकान में हमेंसा कैसे पकवान होते हैं तो मैं पता होना चाहिए चलिए भया ठीक है अगर आपको क्लास अचे लगें आप अपने फ्रेंट्स साथ में सेर करें और डाईससांमसी की हो है completely हम करते हैंगे 5 वीडियो के अंदर हो सकता है वो 5 वीडियो दो दिन में complete हो जाए तो दो दिन में आपके पूरी nutrition complete हो जाएगे ठीक है thanks